Hello everyone, Manish here, welcome to MM Tax Club. आज हम देखेंगे कि TAN को efiling portal पे register कैसे करेंगे। अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ने जो TDS NSDL के पोर्टल से जो TDS payment करते थे वो अभी efiling portal पे शिफ्ट कर दिया है। आपको TDS का पेमेंट efiling portal पे करना है। एवरी महीने फेज वाइज जो बैंक्स NSDL portal पे है पेमेंट करने के लिए टैक्स का, उसको शिफ्ट कर रहे हैं Income Tax Portal पे। तो इशू ये आ रहा है कि जिसका पेमेंट NSDL से हुआ है उसका आप CSI file OLTAS के पोर्टल से download कर सकते थे, बट इनकम टैक्स के केसेस में अगर आपने TDS का पेमेंट इनकम टैक्स के पोर्टल से किया है, आइदर ऑनलाइन किया है या फिर ऑफलाइन पेमेंट किया है, दोनों भी केसेस में अगर इनकम टैक्स के थ्रू पेमेंट हुआ है तो वो केसेस में आपको जो चालान download करना है TDS का और CSI file download करना है TDS का, वो इनकम टैक्स के पोर्टल से ही मिलता है। तो अभी इशू ये आते हैं, हमने ऑलरेडी जो पेमेंट कैसे करें TDS का थ्रू Income Tax Portal, चालान कैसे जनरेट करें, कैसे download करें, इसका video, video ऑलरेडी हमने बनाया हुआ है। बट लोगों का एक क्वेरी आता है कि हम TDS payment किया है हमने बट चालान हमारे को दिख नहीं रहा है। तो वहाँ पे इशू ये होता है कि वो चालान देखने के लिए या फिर CSI file download करने के लिए इनकम टैक्स के पोर्टल पे पैन के थ्रू लॉगिन करते हैं। तो जब भी आप पैन के थ्रू लॉगिन करते हैं तो आपको वो CSI file का या फिर TDS चालान का डिटेल्स आपको शो नहीं करता है वहाँ पे। तो आपको CSI file और TDS चालान देखने के लिए आपको TAN से लॉगिन करना पड़ेगा ऑन Income Tax Portal. और TAN से लॉगिन करने के लिए सबसे पहले आपका जो TAN है वो एक्टिव होना चाहिए और जो ट्रैसेस है, ट्रैसेस के पोर्टल पे आपका ऑलरेडी TAN register होना चाहिए। अगर नहीं है तो वो केस में आपको पहले TAN ट्रैसेस के पोर्टल पे register करना पड़ेगा, देन आप efiling portal पे TAN register कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं स्टेप बाय स्टेप क्या प्रोसेस होता है to register your TAN on e filing portal. तो प्री रिक्विजिट है कि वैलिड पैन TAN होना चाहिए आपका, जो आपका जो TAN है वो एक्टिव होना चाहिए। दूसरा, जो प्रिंसिपल कॉन्टैक्ट पर्सन है उनका efiling portal पे रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, जो पैन है उनका वो efiling portal पे register होना चाहिए। फर्स्ट स्टेप में आप efiling portal पे जाएंगे और होम पेज पे आपको एक register का ऑप्शन दिखता है, यहाँ पे देख सकते हैं आप राइट टॉप में एक register का ऑप्शन होता है, वहाँ पे क्लिक करेंगे तो ऐसा एक डैशबोर्ड आता है। वहाँ पे आपको दो चीज़ें पूछते हैं, दो ऑप्शन होता होता है यहाँ पे, एक टैक्स पेयर का, दूसरा अदर्स का। टैक्स पेयर ऑलरेडी क्लिक रहेगा वहाँ पे, तो वहाँ पे आपको पैन कार्ड डालने का, पैन कार्ड नंबर डालने का ऑप्शन होता है, लेकिन आपको यहाँ पे अदर्स के ऊपर क्लिक करना है और अदर्स के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको कैटेगरी पूछेगा। कैटेगरी में आपको सिलेक्ट करना है tax deductor and collector, then उसके बाद आपको TAN नंबर डालना है एंड देन आपका जो TAN है वो वैलिडेट करना है। अगर जो आपका TAN एक्टिव है और Income Tax Portal के डेटाबेस में है तो वो वैलिडेट हो जाएंगे। देन जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो है आपका जो बेसिक डिटेल है वो प्रीफिल्ड रहेगा। आपने अगर ऑलरेडी ट्रेसिस में रजिस्ट्रेशन कराया हुआ है, ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन है आपका ट्रेसिस के अंदर टैन का, तो वो केस में आपका जो बेसिक डिटेल्स है वो प्रीफिल्ड होगा। जैसे ही वैलिडेट करके आप कंटिन्यू करेंगे तो आपको एक प्रीफिल्ड बेसिक डिटेल्स मिल जाएगा यहाँ पे। लेकिन ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में ये भी बता रहा है कि अगर आपका जो टैन है वो ट्रेसेस के ऊपर रजिस्टर नहीं है तो वो केसेस में क्या करेंगे। तो यहाँ पे तीन सिचुएशन बनते हैं कि एक तो आपका जो टैन है वो एक्टिव है, इनकम टैक्स के डेटाबेस में है, और also your TAN is registered with TRACES. तो वो केसेस में क्या करना है, आपको जस्ट कंटिन्यू करना है, बेसिक डिटेल प्रीफिल्ड आएंगे, देन कंटिन्यू करके दूसरी डिटेल्स आपको फिल करने हैं। दूसरा कंडीशन हो सकता है टैन के लिए कि आपका टैन इनकम टैक्स के डेटाबेस में है, एक्टिव है, बट वो ट्रेसेस के ऊपर रजिस्टर नहीं है, तो आपको एक रजिस्ट्रेशन का, रजिस्टर करने का ऑप्शन आएगा ऑन ट्रेसेस पोर्टल, ट्रेसेस के पेज पे। और ये तभी आएगा जब भी आपका ट्रेसेस पे कोई टैन रजिस्टर्ड भी नहीं है और आपने कोई रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट भी नहीं किया है। अगर आपने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट किया है तो वो केस में वो दिखाएगा आपको कि आपका एक्चुअली एरर आएगा, बोलेगा कि आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस इन प्रोसेस है, रजिस्ट्रेशन इन प्रोसेस है ऑन ट्रेसेस पेज। तो दूसरा केस जहाँ पे आपको रजिस्टर नहीं हुआ है तो वो केस में आपको ये ट्रेसेस के पेज पे रिडायरेक्ट करेगा, वहाँ पे आपको टैन रजिस्टर करना है। वहाँ पे रजिस्टर होने के बाद आपको ई फाइलिंग, इनकम टैक्स का जो efiling portal है वहाँ पे आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। ट्रेसेस के पेज पे जैसे ही आप जाएंगे तो वहाँ पे register with e filing on TRACES का ऑप्शन होता है, वहाँ से जाके आप क्लिक करेंगे तो आपको जो बेसिक डिटेल्स है वो वहाँ पे डालने हैं एंड देन कंटिन्यू करने हैं। ये नोट में आप देख सकते हैं लिखा हुआ है you have to first register on TRACES, from there you will be taken to the e filing registration page, click on register e filing portal. तो ये प्रोसेस होता है ई फाइलिंग ट्रेसेस के पेज पे रजिस्टर होने के बाद, होने के लिए। थर्ड कंडीशन है कि आपका जो टैन है वो पैन के Income Tax Portal पे है उसके डेटाबेस में, बट ट्रेसेस पे आपने रजिस्ट्रेशन रिक्वेस्ट डाला है पर अभी तक ये अप्रूव नहीं हुआ है, अभी तक पेंडिंग है। तो वो केस में क्या होएगा, आपको एक एरर आएगा और आपको ये भी ऑप्शन देगा कि आप रजिस्ट्रेशन प्रोसेस चाहे तो विड्रॉ कर सकते हैं। बट बेसिकली यहाँ पे यही है कि आप efiling portal पे टैन तभी रजिस्टर कर सकते हैं जब आपका टैन ट्रेसेस के पोर्टल पे रजिस्टर है। देन फिफ्थ स्टेप यहाँ पे है कि जैसे ये प्रोसेस होता है ट्रेसेस में आपका रजिस्ट्रेशन है efiling portal से आप कंटिन्यू करते हैं, बेसिक जो प्रीफिल डिटेल होता है उसके साथ कंटिन्यू करते हैं नेक्स्ट पेज पे। नेक्स्ट पेज पे जैसे ही आते हैं तो जो प्रिंसिपल कॉन्टैक्ट पर्सन है जो डिडक्टर है उनका डिटेल्स यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो उनके लिए उनका PAN number, last name, date of birth, ये सारे डिटेल्स डालने होते हैं। उनका डिटेल्स डालने के बाद आप कंटिन्यू करेंगे, जो भी एड्रेस, नेम सब उनका डालना है। देन कंटिन्यू करने के बाद ये डिटेल्स डालेंगे, वहाँ पे आपको पैन और ईमेल आईडी सेपरेटली डालना है उनके जो कॉन्टैक्ट पर्सन है उनके। और जैसे ही आप डाल के कंटिन्यू करते हैं तो वो ओटीपी एंटर करने को बोलता है। टू सेपरेट ओटीपी जाता है, इन फ़ोन नंबर पे भी अलग से ओटीपी जाएगा और मेल आईडी पे भी अलग से ओटीपी जाएगा। दोनों के दोनों ओटीपी यहाँ पे आपको एंटर करके कंटिन्यू करने हैं। यहाँ पे कुछ ओटीपी के बारे में डिटेल्स दिया हुआ है कि 15 मिनट्स के लिए वो ओटीपी वैलिड होता है होता है। थ्री अटैम्प्ट कर सकते हैं आप ओटीपी का। ओटीपी के पेज पे आपको काउंटडाउन दिखाता है। तो बेसिकली यहाँ पे ओटीपी के बारे में कुछ डिटेल्स दिए हुए हैं। देन एट्थ स्टेप होता है तो verify the page and review the detail provided. अगर कुछ चेंज है तो आप चेंज कर सकते हैं। एक रिव्यू पेज होता है, रिव्यू पेज पे जो आपने डिटेल्स डाले हैं, जो आपके डिटेल्स है वहाँ पे दिखेंगे, रिव्यू करने के लिए आएँगे, आपको कंफर्म करने को पूछता है। अगर आपको लगता है कि यहाँ पे कुछ चेंज करना है तो वो केसेस में आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। नहीं करना है देन आप आ, ये पेज को कंफर्म कर सकते हैं। देन ये कंफर्मेशन देने के बाद आपको पासवर्ड सेट करने को बोलता है। पासवर्ड सेट करने के लिए आपको यहाँ पे दो ऑप्शन होते हैं पासवर्ड के लिए, set password and confirm password. दोनों में आपको सेम पासवर्ड डालना होता है ताकि कुछ मिस्टेक्स ना हो पासवर्ड में। एंड देन आपको एक पर्सनलाइज मैसेज यहाँ पे लिखने होते हैं, जो आप जब भी आप लॉगिन करेंगे टैन के थ्रू Income Tax Portal पे। ये बेसिकली दोनों में भी होता है, पैन में भी होता है और अभी टैन में भी हो गया है कि आपको एक पर्सनलाइज मैसेज वहाँ पे लिख के रखना होता है। और ये पासवर्ड डिटेल्स डालने के बाद, पर्सनलाइज्ड मैसेज डालने के बाद आपको यहाँ पे register का ऑप्शन आता है फाइनली। देन आप register पे जैसे ही क्लिक करते हैं और बाकी की चीज़ें आपके प्रॉपर है तो आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाता है। पासवर्ड के लिए यहाँ पे डिटेल्स बताया हुए है कि जब भी आप पासवर्ड का पेज ओपन होता है तो वो टाइम आप ना तो उसको रिफ्रेश करें ना बैक करें। देन पासवर्ड एंटर करते time password at least eight digit का होना चाहिए और मैक्सिमम फोर्टीन डिजिट का होना चाहिए। फोर्टीन डिजिट से ज़्यादा का आप पासवर्ड नहीं रख सकते और एट डिजिट से कम का पासवर्ड नहीं रख सकते। Lower and upper case letter होना चाहिए, नंबर कंटेन होना चाहिए और स्पेशल कैरेक्टर भी होना चाहिए। तो ये पासवर्ड के फॉर्मेट थे। सक्सेसफुल मैसेज उसके बाद आएगा और एक ट्रांजैक्शन आईडी भी जनरेट होके यहाँ पे आ जाएगी। वो ट्रांजैक्शन आईडी आपको नोट डाउन कर लेना है फ्यूचर रेफरेंस के लिए।
और ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस इसके साथ ही आपका कंप्लीट हो जाता है और उसके बाद आपको वेट करना होता है अप्रूवल का। जैसे ये अप्रूव हो जाएंगे तो वो केस में अप्रूवल के आने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो गया Income Tax Portal पे और उसके बाद आप लॉगिन कर सकते हैं with with your TAN on income tax portal. Same जैसे आप पैन से करते हैं लॉगिन वैसे टैन से लॉगिन कर सकते हैं और उसके बाद आप जो TDS challan है या फिर आपका CSI file है वो आप download कर सकते हैं। वो कैसे download करते हैं CSI file and E S I challan, TDS challan file, वो उस, उसका सेपरेट video है हमारे पोर्टल पे। ये डिस्क्रिप्शन से भी आप वो एक्सेस कर सकते हैं कि जो TDS का चालान है वो कैसे प्रिपेयर करना है, पे करना है एंड TDS challan download करने हैं। तो ये थे process for registration of your TAN on e filing portal. So thank you for your time. Share this video, subscribe my channel.